हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि किसी भी मॉडल के ऊपर, जैसे मान लीजिए कि साड़ी है या सूट है, कुछ भी है, तो उसके ऊपर ड्रेपिंग कैसे करते हैं। ड्रेपिंग आप बोल सकते हैं, CAD बोल सकते हैं या थ्री डी मैपिंग बोल सकते हैं, अलग अलग नाम से लोग जानते हैं। तो बेसिकली इनका मतलब क्या होता है कि आप लोग वो किसी ऐसे मॉडल के ऊपर अपना कुछ भी प्रिंट बनाओ, जैसे मैंने एक प्रिंट बना रखा है साड़ी का, तो इसको ड्रेप करेंगे तो कैसे ड्रेप करेंगे रियलिस्टिक लुक के लिए। किसी क्लाइंट को दिखाना हो आपको तो ऐसे दिखा सकते हैं आप, फ़ोन पे या मेल करके जैसे भी दिखा सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कैसे बनाते हैं इसको, प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे पहला इसमें जो प्रोसेस होता है कि आपको सबसे पहले ये देखना है कि जितने पार्ट अलग-अलग आपको दिख रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ से आपको पार्ट अलग दिख रहा है, तो इनको सबको अलग-अलग कटआउट करते हैं सबसे पहले। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके लाइन दिखाता हूँ, जैसे ये वाला पार्ट मेरा जो है ये पूरा अलग यहाँ से कटिंग कटिंग हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद जो दूसरा पार्ट कट होएगा, यहाँ से जो ब्लाउज़ का पार्ट है ये अलग हो जाएगा यहाँ से, और इसके बाद जो तीसरा कट होएगा यहाँ से लेके ये पूरा का पूरा पार्ट, क्योंकि जहाँ भी फोल्ड हो रहा है, जहाँ पे अलग से कट बन रहा है, वो सब पार्ट हम लोग अलग-अलग करते हैं, तो उससे नेचुरल लुक आता है। फोल्ड का और प्लेट्स का जो इफेक्ट होता है वो दिखता है, जैसे यहाँ से कट हो जाएगा। तो ये सब मैं मार्किंग जो कर रहा हूँ, यहाँ से आप लोगों को कट लगाना है। जैसे कोई भी आप अगर CAD बना रहे हो या ऐसे draping कर रहे हो तो आप उसमें ये सब कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके कटआउट कैसे कैसे करने हैं। सबसे पहले मैं चलता हूँ इस पर। देखिए सबसे पहला काम है हमारा यहाँ से जितना फिनिशिंग से कटआउट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ से एक एक करके कटआउट कर लिया। कटआउट करके मैं अलग-अलग पार्ट आप लोगों को दिखा देता हूँ जल्दी जल्दी, क्योंकि बहुत टाइम लग जाता है इसमें कटआउट करने में। अब जैसे देखिए मैंने सारा पार्ट यहाँ पे काट के अलग-अलग कर लिया। ये ब्लैक इसलिए होगा, मैंने इसको इन्वर्ट करा हुआ कलर को। जैसे अगर यहाँ से आप इन्वर्ट करेंगे इसका तो सेम आपका एक कलर आ जाएगा। देखिए ये मैंने यहाँ पे इसको इन्वर्ट किया था तो गारमेंट सेम वही जो साड़ी पहले थी उसी का ही कटआउट किया हूँ। देखिए अलग-अलग जितने प्लेट्स हैं मैंने सबको अलग-अलग कट करा हुआ, तो आप लोगों को ज़्यादा आइडिया लग जाएगा। जैसे ब्लाउज है इसको मैंने अलग कर दिया, ये वाला पार्ट मैंने अलग कर दिया बिल्कुल। देखो यहाँ से दो पार्ट बना दिए, तो यहाँ से आपका ओरिजिनल जो फोल्ड का लुक आ रहा है ये सब इसमें प्रिंट में दिखेगा। तो अब कटआउट वाला पार्ट तो हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट पार्ट इसका आता है कि अपने प्रिंट को इसमें लाते हैं और क्लिपिंग मास्क करते हैं। आप लोग क्लिपिंग मास्क कर सकते हैं इसको। जैसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से लेके साड़ी का जो पल्लू का पूरा एरिया होता है इसको मैं कॉपी कर लूँगा और फिर इसके बाद अपने इसमें कैनवस में लाऊंगा और इसको पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, अब इसको छोटा करेंगे, ओरिजिनल जो साइज़ इसका दिख रहा है आपको साड़ी का उसके अकॉर्डिंग। फिर देखिए पल्लू पे इसको मैं ऐसे ला के पल्लू के बराबर आपको इसको स्ट्रेच कर लेना है यहाँ पे। ठीक है, इतना साइज इसका आएगा। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, जो लेयर जिसके नीचे है उसमें क्लिपिंग मास्क कर देंगे। जैसे मान लीजिए मैंने इसमें क्लिपिंग मास्क कर दिया, ठीक है, और इसको यहाँ बॉर्डर से आपको अच्छे से लगाना है। ठीक है, यहाँ पे लग गया और फिर थोड़ा सा इसको रोटेट ऐसे कर लेंगे हल्का सा, और फिर इसको हम लोग वर्क करेंगे। वर्क करने का आपको तरीका ये बता दूँ कि जितना आपका ये कॉर्नर से और एकदम साइड से जो दिख रहा है आपको बॉर्डर अपना मिलाना अच्छे से, तभी आपके साड़ी का लुक निकल के आएगा। देखिए जैसे इसको मैंने कर दिया, इतना बॉर्डर मेरा दिख रहा है अच्छे से। यहाँ पे ऐसा दिखना चाहिए, सॉलिड भी दिखना चाहिए। और फिर इसके बाद ये वाला जो पार्ट है ये थोड़ा सा इधर को हल्का सा स्ट्रेच होके जाएगा और इसको नीचे को स्ट्रेच कर देंगे। ठीक है, और ये कॉर्नर से ऐसे खिंच जाएगा थोड़ा सा, तो यहाँ पे पूरा कवर कर लेगा ये वाला पार्ट। और इधर वाला पार्ट जो कॉर्नर का दिख रहा है इसको अच्छे से यहाँ से मिलाना है। ठीक है, एक पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। और फिर आते हैं दूसरे वाले पे। तो दूसरा इसका जो है इसी के साइड में मैंने रखा हुआ लेयर, तो इसके अंदर फिर सेम लेयर को क्लिक कर देंगे, लेकिन जो इसका डायरेक्शन होएगा थोड़ा सा चेंज होएगा। इसको इनसाइड ऐसे करेंगे तो यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा एक, इन्हें दिखा देता हूँ, ये वाला जो एरिया ऐसे बन रहा है यहाँ पे, ये आपको ऐसा लगना चाहिए कि यहाँ पे कुछ फोल्ड है, ऐसा डेप्थ दिखना चाहिए, तभी जाके उसका लुक आएगा। तो मैंने देखिए उसके लिए क्या किया है कि थोड़ा सा ऐसे टिल्ट कर दिया, तो यहाँ पे एक अप डाउन का वो बन गया, तो ऐसा लगेगा कि वहाँ पे फोल्ड हो रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर ध्यान रखनी है जब भी आप CAD बना रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे ऐसा हो गया और यहाँ पे शायद थोड़ा सा और स्ट्रेच होएगा, हल्का सा ऐसे रहेगा।
ठीक है। अब इधर का जो पार्ट लग रहा है मुझे थोड़ा सा और अंदर को आना चाहिए, सॉलिड कम दिख रहा है, क्योंकि साड़ी का जो लुक होता है ओरिजिनल वो ऐसे कम से कम दिखना चाहिए थोड़ा बॉर्डर, तभी जाके आपके साड़ी का लुक अच्छा लगेगा। देखिए पल्लू का मेरा एरिया जितना था ये सब क्लियर हो चुका है, अच्छा लगेगा। अभी शेडो करेंगे इसके ऊपर मेन पार्ट जो है शेडो लास्ट में बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग प्रिंट को क्या कर रहे हैं, इसमें ड्रेप कर रहे हैं। और देखिए मेन हमारा ये रहेगा चेस्ट का एरिया जो होता है, और इसको हम लोग ऐसे रोटेट करेंगे जिससे साड़ी फॉल ऐसे दिख रहा है। अब ये वाला पार्ट हमारा यहाँ से ख़त्म हो रहा है तो इसको यहाँ से लगाएंगे, देखिए ऐसे। और इसका भी बॉर्डर आपका जो ऊपर का बॉर्डर है ऐसे सॉलिड के साथ आएगा, देखिए ऐसे। और यहाँ पे अगर आपको थोड़ी दिक्कत हो रही हो तो आप एक ऑप्शन इसमें ले सकते हैं, यहाँ पे लिक्विफाई, लिक्विफाई से आप लोग थोड़ा थोड़ा इसको एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए ये बहुत ही अच्छा टूल होता है। यहाँ से बस इसको ऐसा खींचना और नॉर्मली उस शेप में जाके आपका बैठ जाएगा। यहाँ से थोड़ा थोड़ा डाउन कर देंगे तो हल्का सा, जब ओरिजिनल एकदम साड़ी बनानी होगी तो ऐसे इतना मेहनत आप लोगों को करना ही पड़ेगा। फिर वैसे थोड़ा थोड़ा इधर भी हल्का हल्का दबेगा, ऐसा लगना चाहिए कि ओरिजिनल साड़ी यहाँ पे फोल्ड हो रही है, कुछ बन रही है। स्कर्ट पार्ट जो होता है इसको बोलते हैं स्कर्ट पार्ट। तो स्कर्ट पार्ट के लिए देखिए मैंने साड़ी में डिज़ाइन बनाई है, ऐसे थोड़े स्ट्राइप्स आए, तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और फिर से इसको इसी लेयर के ऊपर ही पेस्ट कर देता हूँ और इसको छोटा कर लेते हैं साड़ी के साइज़ के बराबर। जैसे देखिए साड़ी इतनी बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। अब इसको मैं एक एक करके इसमें क्लिक करते जाऊँगा तो देखिए इधर का पार्ट मेरा आगे क्लिक हो गया। इसको हल्का सा ऐसे थोड़ा दबाना पड़ेगा जिससे लगेगी साड़ी ओरिजिनल फोल्ड में। हम देखेंगे दूसरा जो पार्ट होगा उसमें हम लोग थोड़ा सा इसको ऐसे टिल्ट करेंगे, क्योंकि अगर पोजीशन के हिसाब से बात करें तो यहाँ पे आपका पोजीशन लेडीज़ को है ऐसा कुछ है, साड़ी का फोल्ड ऐसे आ रहा है। तो मैं जो बता रहा हूँ आपको ये एकदम रियल स्ट्रक्चर बता रहा हूँ कि रियल साड़ी अगर आपको दिखानी हो किसी को कि देखते ही कहे कि हाँ ये रियल साड़ी का लुक है, तो आपको ऐसे एक एक करके सब में रियल इफेक्ट देना ही पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा टिल्ट कर करके, तभी जाके प्लेट्स के लुक आते हैं इसमें। हम देखिए जैसे ये है, इसको थोड़ा सा ऐसे टिल्ट करना पड़ेगा और फिर इसके बाद नेक्स्ट और ऐसे कर करके आपको थोड़ा अप डाउन का इफेक्ट देना ही पड़ेगा इसमें।
अब इसको आप लोग थोड़ा सा ऐसे टिल्ट करेंगे हल्का सा, तो हम देखिए यहाँ पे अभी आपको फ्लैट लग रहा होगा, जब शेडो होएगी तो अचानक से आप कहेंगे अच्छा ये अलग हो गया। यहाँ पर देखिए इसको थोड़ा सा नीचे करना है, ये सब का बारीकी से एकदम ध्यान रखिए। मैं और भी अच्छा बना सकता हूँ इसको, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आपको दिखाना है तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। अब जैसे इसमें ब्लाउज़ का जो पार्ट है तो मैंने क्या सोचा कि अब जैसे स्लीव बनानी है तो मैं इसी का नीचे वाले पार्ट से स्लीव बना दूँगा। देखिए जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, इसको मैं क्लिक कर दिया इसमें, और देखिए ब्लाउज़ में जो ये वाला पार्ट है इसको मैं छोटा कर दूँगा क्योंकि ब्लाउज़ में इतना बड़ा प्रिंट अच्छा नहीं लगता है। देखिए यहाँ पे आपको दिखते हैं मैं जो बनाना चाहूँ इस स्लीव में ये मेरा आ जाए, क्योंकि हम लोग CAD बना रहे रियल तो है नहीं है, तो जस्ट क्लाइंट को दिखाने के लिए हम लोग ये बोल देना कि हाँ स्लीव में मैं ऐसा रखना चाह रहा हूँ। और यहाँ पे अगर और अच्छा लुक देना चाह रहे हैं तो एक चीज़ और कर सकते हैं, यहाँ पे जो स्लीव का कट होता है यहाँ से, यहाँ से लेके और यहाँ पे इसको पार्ट को अलग कर लीजिए और स्लीव को अलग कर दीजिए, तो और आपका ये अलग बन जाएगा। देखिए मैं दिखाता हूँ, एकदम सेपरेट हो जाएगा अलग नहीं तो और अच्छा। जितना आपको डिटेलिंग में लुक चाहिए तो उतना आपको कटआउट अच्छे से करना पड़ेगा अलग अलग पार्ट का। अब जैसे देखिए इसमें क्या है कि ऑल ओवर पार्ट सारा आ गया, और जो मेरा ब्लाउज़ था इसमें स्लीव जो चल रही है उसकी, उस पर थोड़ा सा ये वाला इफेक्ट आ गया बॉर्डर के साथ, तो ये आपका लुक अच्छा आ जाए। तो बेसिकली ये हमारी draping हो गई है। अब इसके बाद हम लोगों का जो नेक्स्ट पार्ट आता है वो शेडो का आता है। तो शेडो कैसे करनी होती है? शेडो दो तरीके से होती है। एक तो शेडो आपको मैनुअली ड्रॉ करनी पड़ती है, और दूसरा होता है कि अगर आपके पास प्लेन गारमेंट है, जैसे कि मान लीजिए कि मेरे पास एक प्लेन गारमेंट था, तो इसी गारमेंट को ही लेके हम लोग बना सकते हैं शेडो। वो शेडो कैसे बनती है? ओवरले करके, जैसे ब्लेंडिंग मोड होती है ना, उसी से मल्टीप्लाई और डार्कन करके हम लोग कर लेंगे। जैसे कि मैंने एक इफेक्ट लिया था, इसको मल्टीप्लाई किया हुआ मैंने, तो देखिए हल्का सा इसका इफेक्ट आया हुआ है। और फिर दूसरा जो मैंने किया था इसी का डार्क कर दिया था। फिर इसके बाद एक और मैंने लिया जो कि इससे डार्क था, तो ओरिजिनल लुक के लिए जैसे देखिए यहाँ पे जो आपकी डेप्थ आ रही है साड़ी की, यहाँ पे ऐसा लगेगा नहीं ओरिजिनल जो लुक आ रहा है, तो इसका डेप्थ बढ़ाने से ही ऐसे आता है, आपका फोल्ड का इफेक्ट और सबका यहाँ पे दिख जाएगा। देखिए अब हर जगह आपकी शेडो बन गई है। तो शेडो बनाने के लिए सबसे आसान तरीका होता है कि सारे इसका जो वाइट वाला पार्ट था इसको मैं क्रॉप करके अलग कर लूँगा। जैसे देखिए मैंने इसको करा हुआ है यहाँ पे, तो इसी से ही हम लोग जब यहाँ पे ब्लेंडिंग मोड अप्लाई करते हैं तो अब देखिए यहाँ पे ये मान लीजिए मेरा ये पार्ट है तो यहाँ से जब भी डार्कन करेंगे तो देखिए अपने आप वहाँ पे या तो मल्टीप्लाई करना, मल्टीप्लाई कर दीजिए तो देखिए इसका इफ़ेक्ट यहाँ पे एक अलग से आ जाएगा। अभी इसको और डार्क करना है, ये मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर आपको और अच्छे से इफेक्ट देना है तो इसमें लेवल थोड़ा सा जो होता है, जो डार्क शेडो और डार्क हो जाएगी और लाइट वाला और लाइट हो जाएगा, तो इससे क्या होता है आपका इफेक्ट एकदम नेचुरल आता है। जैसे कि यहाँ पे तो आपकी जो साड़ी है ऐसे मैंने, बाकी ये मॉडल जो थी ऐसा कुछ सही नहीं लग रहा था, ऐसा कुछ आ रहा था, तो मैंने क्या कि पीछे थोड़ा सा अच्छा सा बैकग्राउंड एक बैकड्रॉप बना दे। जैसे देखेंगे तो इसमें सब कुछ ये अलग अलग मैंने अरेंज करके रखा हुआ है, तो थोड़ा सा अलग सा लुक बनाने के लिए कि सूट हुआ कहीं में फ़ोटो, तो सब अलग अलग मैंने काट के रखा था। ये शेडो भी आप देखेंगे सब शेडो भी मैनुअली यहाँ पे ड्रॉ करी हुई है। सो आपको जितना अच्छा बनाना है वो आपको सोचना पड़ेगा पहले कि क्या आपको बनाना है, उसके बाद ही आप ऐसा बना सकते हैं। आप देखिए इसमें चाहे तो आप कुछ भी ड्रेप कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि अगर आप एकदम रियल इफेक्ट के साथ अगर वही लाइट डिज़ाइन है तो एकदम रियल इफेक्ट और आएगा, मैं उसको और भी अच्छा नेचुरल बना सकता था। देखिए ये सब ये सब हमने इसमें ड्रेप कर दिया। ये सब आप लोग खुद बना सकते हैं, जैसे किसी क्लाइंट को आप भेजेंगे तो ये सब उस पर दिखा सकते हैं ऐसे।